सर्दियों में सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाले फूलों में से एक है पिटूनिया। तो चलिए हम आज पिटूनिया के बारे में बात करते हैं कि स्टेप बाय स्टेप जो है हमें किस तरीके से इनको ट्रांसप्लांट करना चाहिए। तो हेलो दोस्तों, आपका मेरे गार्डन में स्वागत है। तो इनको लगाए हुए देखिए एक महीना एक महीना नहीं, बीस से पच्चीस दिन तो हो गए हैं। अभी देखिए इनकी ग्रोथ किसी में तो बहुत अच्छे तरीके से आई है, किसी में बिल्कुल थोड़ी सी ग्रोथ आई है। तो हम इनको जो है सेपरेट कर देंगे ताकि इनकी ग्रोथ जो है जल्दी से जो है हो पाए। तो इसके लिए हम आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, आप कुछ भी जो है ले सकते हैं। तो देखिए मैंने इतने सारे जो है ऑप्शन लेके आई हूँ। छोटे छोटे कंटेनर ले सकते हैं, नहीं तो लिफाफे वगैरह ले सकते हैं, या फिर कुछ भी बाउल वगैरह है, या प्लास्टिक के जो आ, होते हैं ग्लासेस वो जो है आप ले सकते हैं, या फिर ये जो कूलर वगैरह होते हैं आप उसका भी जो है यूज़ कर सकते हैं। इनको छोटे छोटे जो है कंटेनर में अलग से जो है ट्रांसप्लांट करने के लिए, क्योंकि जो पिटूनिया है बिल्कुल छोटी, बिल्कुल नाजुक से होते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे क्या है, मैंने बहुत सारे सारे ऑप्शन मैंने आपको दिखा दिए। अब इसमें क्या करना है, इसमें पॉटिंग मिक्स करना है। यानी कि पहले तो हमने क्या है कोकोपीट में बीज लगाए थे सिंपल, उसमें कुछ नहीं था, कोई खाद वगैरह नहीं था। लेकिन ये जो मैं अभी यूज कर रही हूँ सॉइल मीडिया जो है, ऑलरेडी जो मैं शेयर कर चुकी हूँ रील में, तो आप चेक कर सकते हैं मेरे इंस्टा पे। तो इसमें क्या है, सर्दियों के फूलों के लिए जो है बहुत अच्छा जो है पॉटिंग मिक्स जो है बना हुआ है। इसमें कोकोपीट, गार्डन सॉइल, कंपोस्ट सारी चीजें जो है मिला के जो है मैंने पहले ही जो है बना के रख लिया है। तो इससे क्या है इजी हो जाता है कि हमें जब मर्जी प्लांट लगाना हो फटाफट लगा देंगे। और कई बार क्या होता है कि हम नर्सरी से जो चीजें लेके आते हैं, सीडलिंग वगैरह लेके आते हैं, तो ये जो ट्रे होता है हम फेंकने के बजाय अगर हम सेव करके रख देते हैं तो ये हमारे लिए ही जो है काम आता है। तो देखिए अभी यहाँ पे जो है ये काम आएगा, तो इसमें भी जो है मैं सॉइल जो है फिल कर लेती हूँ। तो इस तरीके से क्या है हमने छोटे से कंटेनर ले लेना है, कुछ भी ले सकते हैं, और उसमें जो है पॉटिंग मिक्स जो है हमने फिल कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए ये जो है आ, कुछ नहीं मिला तो आपको ये लिफाफे जो मिलते हैं हमारे जो फास्ट फूड जो हम लेते हैं तो वो वाले ही हैं। तो इसमें भी जो है हम gardening कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन है। तो देखिए सभी में मैंने क्या है मिट्टी फिल कर लिए हैं। अब जो सीडलिंग रेडी हुई है अभी क्या है बिल्कुल नाजुक सी है, छोटी छोटी सी है, लेकिन इनमें क्या सभी में ट्रू लिप्स यानी कि आ चुकी हैं और किसी की ग्रोथ काफी स्लो हो रही है। तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि इनको अलग सेपरेट लगा लूँ ताकि इनकी ग्रोथ जो है बहुत जल्दी जो है हो जाए, क्योंकि मैंने पहले भी जो है इनसे निकाल के जो है अलग सेपरेट लगा चुकी हूँ और उनकी ग्रोथ जो है काफी ज्यादा हो गई है अच्छी तरीके से। तो यहाँ पे अकेला ये बचा हुआ है पौधा, ये नीचे गिर गया था लेकिन डैमेज नहीं हुआ था। इनको उठा के मैंने क्या है दोबारा से अच्छे तरीके से जो है इनको लगा दिया था।
तो ये लेना है और इसकी क्या है, उसके मुकाबले जो है इसकी ग्रोथ जब हम ट्रांसप्लांट करेंगे तो इसमें ज़्यादा जो है अच्छे तरीके से होगी। इसीलिए क्या है, आप देखिए छोटे छोटे नन्हे से पौधे हैं तो क्या है, आप चाहें तो ये लगाने से पहले इनको जो है वाटरिंग कर सकते हैं, यानी कि जो कंटेनर जिसमें भी हम लगा रहे हैं उसको अच्छे तरीके से पानी दे दीजिए तब भी हम लगा सकते हैं, या फिर पानी नहीं देना चाहते हैं तो इनको लगा लीजिए। अब पानी देने की बारी आएगी तो आप किसी मतलब बिल्कुल लाइट यानी कि बिल्कुल थपेड़े मार के पानी मत दीजिएगा, या स्प्रे बोतल का जो है आप हेल्प लिए ज़रूर। तो बस फिंगर से होल कर दिया है और ऊपर से जितने भी छोटे छोटे से पौधे हैं इनको कुछ इस तरीके से जो है हमने सभी में जो है लगा देना है। अभी देखिए ये टीनी से पौधे दिख रहे हैं, लेकिन ये हफ़्ते के अंदर जो है थोड़ी सी इनकी ग्रोथ जो है हो जाएगी। और जैसे ही जैसे ये थोड़े से बड़े हो जाएँगे तो क्या है ये बहुत ईजी हो जाएगा। हमने जस्ट निकाला और एक पौधे एक गमले में जो है लगा दिया तो ये बहुत ईजी हो जाएगी। और ये साथ साथ जो है इकट्ठे तो ये मेरे ख्याल से जो है ग्रोथ इनकी काफ़ी ज़्यादा जो है रुकी पड़ी है। तो इसलिए क्या है मुझे ये जो है काम करना पड़ा है, नहीं तो अगर हम इसमें ही वेट करते तो बहुत ज़्यादा जो है ये टाइम ले लेता है। तो इसलिए अच्छा है कि हम सेपरेट कर ले, अच्छा से इनको जो है सोयल मीडिया जो है दे दे। तो इस तरीके से क्या है मैंने सभी में जो है लगा लिए। पहला कलर तो मैंने लगा लिया, ये रहा दूसरा कलर। देखिए इतने सारे जो है सीडलिंग है, बट ये बहुत ज़्यादा है, इतने तो मैं लगा नहीं पाऊँगी क्योंकि मुश्किल से मैं क्या है चार से पाँच जो है पौधे ही लगा पाऊँगी पिटूनिया के, क्योंकि इतने सारे लगाने के लिए हमें क्या है गमले की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होगी, मिट्टी की प्लस जो है स्पेस की, तो इतना स्पेस है नहीं और ना ही इतना मिट्टी है मेरे पास। तो इसलिए क्या है मैं हर एक कलर के चार से पाँच जो है पौधे लगाऊँगी। अगर इतने ऐसे ही लगाऊँगी तो बहुत सारे जो है पौधे जो है बन के रेडी हो जाएँगे, या मिल, मिलेगा तो मैं छोटे से छोटे कंटेनर में भी जो है मैं लगा दूँगी। वैसे क्रिसेंथेमम के साथ मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैंने बहुत सारी कटिंग लगा ली थी, लेकिन मैंने सोचा था कि तीन से चार पौधे ही लगाऊँगी, लेकिन उस चक्कर में क्या है मेरे पास कम से कम से बीस से पच्चीस पौधे बन के रेडी हो गए। यानी कि जितने भी गमले मेरे पास पड़े थे, ग्रो बैग पड़े थे, कुछ भी पड़ा था, मैंने क्रिसेंथेमम को ही जो है दे डाला। तो इसके लिए मैं छोटे छोटे से जो है नर्सरी पॉट जो होते हैं आठ इंच वाले, उसके लिए जो है मैंने इनके लिए जो है मंगाए हैं। और जितने भी ये सीजनल फ्लावर होते हैं यानी कि पिटूनिया और बाकी जो जितने भी फ्लावर होंगे प्लांट, उनको जो है मैं इसमें लगाऊँगी। तो ये जो है मैं बीज इतने अच्छे आपको जो रिजल्ट दिखाई दे रहा है जर्मिनेशन का, क्योंकि ये जो है अब मैंने लास्ट ईयर के ही अपने प्लांट से बीज इकट्ठा करके जो है सेव किए थे और वही बीज जो है मैंने लगाए थे। तो देखिए यहाँ मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर हम इस तरीके से ट्रांसप्लांट करते हैं तो हमारे जो पौध होंगे वो खराब नहीं होंगे, क्योंकि नन्हे से पौध है, नन्हे से पौध के लिए क्या है गमले की रिक्वायरमेंट छोटी चाहिए और मिट्टी भी जो है छोटी चाहिए ताकि इनको जो है ओवर वाटरिंग का जो है खतरा ना रहे। अगर हम डायरेक्ट निकाल के बड़े से गमले में लगा देंगे इन नन्हे नन्हे पौधों को तो क्या है ये मर भी सकते हैं, गल भी सकते हैं, सड़ भी सकते हैं, फंगस के जो है शिकार भी हो सकते हैं। इस।
तो सबसे अच्छा तरीका है इस तरीके से क्या है, पहले छोटे से कंटेनर में लगाइए, इसके बाद जब इसमें इनकी ग्रोथ हो जाएगी, तब जो है बड़े से गमले में हम लगा सकते हैं। तो ऐसे क्या है, पौधे जो है खराब नहीं होंगे। अब देखिए, इनको जो है अच्छे तरीके से मिट्टी में हमने लगा दिया और बाकी इसमें रहने दूँगी, जैसे जैसे स्पेस मिल जाएगा तो क्या है, मैं इनको भी कहीं ना कहीं जो है लगा दूँगी। अब सारी की सारी जो है मैंने लगा दिया, अब बारी आती है इनको पानी देने की। लेकिन पानी देने से पहले एक काम करना बहुत ज़रूरी है हमारे लिए। देखिए, मैंने तो दो कलर वैरायटी इसमें लगा दी है, लेकिन अभी तो मुझे पता है कि मैंने दो कलर लगाए हैं, लेकिन बाद में मुझे याद ना रहा तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। ये ना हो सके कि एक ही कलर जो है मेरे गार्डन में जो है पौधे लग जाए। तो इसलिए क्या करना है, हमने मार्किंग कर लेना है। दो कलर मैंने लगाए थे और ये कलर मैंने देखे नहीं है। अब मैं चेक करूँगी कौन कौन से जो है कलर जो है मैंने लगाए तो सबसे पहले मैंने ये लगाए थे। अभी देखिए यहाँ पे कौन सा कलर जो है आ रहा है। तो इसमें जो है दोनों है जो है स्टार पिटूनिया ही है। तो स्टार पिटूनिया ये है रेड कलर में। तो ये लास्ट ईयर आपने मेरे गार्डन में देखा होगा। और दूसरा ये पिंक पिटूनिया होगा रेड। तो इसमें भी जो है हम मार्क कर देते हैं, इनको लिख देते हैं। किसी भी तरह से जो है आप इनमें जो है मार्किंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इनको लिख देती हूँ पिंक स्टार पिटूनिया। तो दोनों स्टार पिटूनिया है और स्टार पिटूनिया बहुत ही प्यारे लगते हैं खिले हुए। तो अब जो है हम इनको पानी दे देंगे, पानी में स्प्रे बोतल के थ्रू दूँगी। उसके बाद हमने इनको प्लेस करना है, बिल्कुल छांव में रखना है, यानी कि डायरेक्ट सनलाइट में नहीं प्लेस करना है, या फिर बड़े से पौधे वगैरह होंगे उनके नीचे भी जो है आप रख सकते हैं। अगर स्प्रे बोतल से पानी नहीं देना है आपने तो पहले इनको जो अच्छे तरीके से वाटरिंग कर लीजिए, लेकिन बाद में आपने ध्यान रखना है बिल्कुल हल्के हाथों से जो है इनमें पानी देना है। पानी ज़्यादा फ्लो में नहीं देना है, बिल्कुल मतलब पानी की जो बूंदे हैं ना बिल्कुल आराम से स्लो से जो है इनमें गिरनी चाहिए, नहीं तो ये जो है पौधे जो लगाए हमने वो जो है ख़राब हो सकते हैं। अगर कई बार जो है ये नीचे तक मिट्टी में टच हो जाते हैं तो आप उनको जो है सही कर लीजिएगा बाद में पानी देने के बाद। अब उसके बाद जो है हम वेट करेंगे, इनकी ग्रोथ हो जाएगी, उसके बाद जो है हम फाइनल जो है इनको लगा देंगे। तो वो किस तरीके से लगाएँ वो मैं आपके साथ जो है टाइम के साथ जो है शेयर कर लूँगी। अभी टाइम लग जाएगा, यानी कि मान के चलिए तो आपको जो है फिफ्टीन नवंबर से पहले तक जो है ये रेडी हो जाएँगे लगाने के लिए। और पानी दे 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 स्प्रे बोतल के साथ एक कांड हो गया, वो यूँ हुआ कि शायद इसके जो है नल में कुछ फंस गया होगा और मैं जो है इनको पुश करती गई, पुश करती गई और लास्ट में क्या हुआ कि हवा निकलने का जो है कहीं इनको <laughs> क्या बोलूं टाइम नहीं मिला, तो मेरा जो स्प्रे बोतल है वो नीचे से जो है फट गया। मैं डर गई थी, फिर भी ये स्प्रे बोतल तो अब किसी काम का ना रहा, दूसरा मैंने स्प्रे बोतल लेना पड़ेगा। तो इसलिए आप स्प्रे बोतल जो है ध्यान से जो यूज़ करें। अब देखिए प्लास्टिक इतनी मोटी जो है लेयर थी, फिर भी जो है नीचे से फट गई हवा के कारण। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने रख दिया छाँव में। अब इससे मैं मनी प्लांट यहाँ पे है और रबर प्लांट भी रखे हुए हैं, तो यहाँ पे छाँव ही रहता है, ऊपर से क्या है ग्रीन नेट भी लगा हुआ है, तो यहाँ पे जो है हम रख देंगे।